दोस्तों जब बात पेड़ पौधों की आती है तो हम सभी को एक अलगी खुबसूरती का ऐसास होता है क्योंकि ये पेड़ पौधे ही हैं जिन से हमें इतना सारा ऑक्सिजन मिलता है और बदले में इन्हें जिन्दा रहने के लिए केवल सनलाइट, वाटर, एर और मिनरल नूट्रिशन की जरुद होती है जो इन्हें मिट्टी या फिर तालाब के पानी से भी मिल जाता है अब आप सोच रहे होंगे कि पेड़ पौधे कितने अच्छे होते हैं जो बिना हमारा नुकसान किये हमें सिर्फ फायदा देते हैं पर दोस्तों थोड़ी देर के लिए अपनी सोच पर लगाम लगाईए क्योंकि सभी प्लांट्स ऐसे नहीं होते बलके कुछ प्लांट्स मानसाहारी भी होते हैं जिनके जरुरत केवल सनलाइट, वाटर या एर वगरा से पूरी नहीं होती बलके इन्हें extra nutrition लेने के लिए जिन्दा जिवों का शिकार करना पड़ता है और हम जहरीले प्लांट्स को भी कैसे भूल सकते हैं जिनका जहर साब के जहर से भी ज़ादा तेज और असरदार होता है अब यह प्लांट्स कौन से हैं और कैसे दिखते हैं इसे जानने के लिए वीडियो में इसी तरह बने रहिएगा bladder wart दोस्तो सबसे पहले आप इस प्लांट पर नज़र डालिए यह एक ऐसा प्लांट है जो watery environment में रहता है लेगिन इस पौदे के तने में छोटे-छोटे chambers होते हैं जो अंदर से पूरे खाली होते हैं ऐसे में जब कोई छोटे कीडे मॉकड के तने में होकर गुजरते हैं तो उसमें बने chamber के ऊपर मौजू छोटे-छोटे hairs को touch कर देते हैं और जैसे ही इन हेर्स में एक्टिविटी होती है वैसे ही ये चेमबर जट से खुल जाते हैं और जो कोई भी कीड़ा इसके उपर बैठा होता है उसे तुरंट अपने अंधर ले लेते हैं और फिर चेमबर वापस से बंद हो जाता है जिस वज़े से वो जी इस चेमबर के अं स्पीड से होता है जिससे अपनी आखों से देख पाना भी नॉर्मल इंसान के लिए बहुत मुश्किल होता है तो आप खुद ही समझ जाए कि इस प्लांट का शिकार होने वाले क्रेचर्स भलक खुद को कैसे बचा पाते हैं दोस्तो ये प्लांट अपना एक शिकार करने के बाद चैंबर में मौझूद सारे पानी को निकाल देते हैं और फिर से पूरी तरसे खाली हो जाते हैं ताकि अपने अगली शिकार को अपने जाल में फसा सकें संड्यू दोस्तो इस कार्निवरस यानि कि मांसा हरी प्लांट के शिकार करने का तरीका तो और भी जादा हैरान करने वाला है क्योंकि इस प्लांट के छोटे-छोटे हेर्स होते हैं जिसके अंतीन छोर में आपको हलका सा लिक्विड देखने को मिल जाएगा असल में दोस्तो ये जो लिक्विड होता है ये शिकार को फसाने का एक तरीका होता है क्योंकि ये लिक्विड एक स्वाधिस्ट नेक्टर होता है जो इंसेक्ट को काफी पसंद है इसलिए जब कोई इंसेक्ट इस लिक्विड के पास से गुजरता है तो वो इसे पीना शु कि कैसे यह plant insect को पूरी तरह दबाने में लगा हुआ है और जब insect पूरी तरह से इस plant के चंगूल में फस जाता है तो digestion का process शुरू होता है यह plant धीरे धीरे करके insect से nutrition digest करता है पर इनकी सबसे अच्छी बात यह है कि बिना किसी brain cells के यह plants chemical signal के मिलते ही अपने आप move करना शुरू कर देते हैं ताकि अपने शिकार को दबोच सके पीचर plants चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि ऐसे plant की जिसका शिकार करने का तरीका काफी अलग है क्योंकि इन plants को अपना शिकार करने के लिए बिल्कुल भी move नहीं करना पड़ता बलकि इनका structure ही ऐसा है कि इसमें शिकार ख वगेरा food की तलाश में इस plant के अंदर आता है तो वो कभी भी बाहर नहीं निकाल पाता क्योंकि इसके अंदर वाले structure में काफी slip करने वाला liquid होता है जो insect को नीचे की तरफ ले जाता है यहां तक कि अंदर वाले structure में आपको काफी छोटे छोटे बाल भी देखने को मिलेंगे जो नीचे की ओड़ जाते हैं ताकि कोई भी insect अगर गलती से भी इस plant के अंदर चला जाए तो वो इसमें पूरी तरह फ़स जाए जिसके बाद इस plant के digestion का process सुरू होता है वैसे दोस्तों कुछ पीचर प्लांट्स छोटे मोटे कीडे मोकोडों के अलावा बड़ा शिकार भ होगा आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बहुत ही बढ़ी आप के बारे में बताना चाहता हूं जिसे मैं पिछले दो-तिन दिनों से यूज कर रहा हूं यह है बिनोमो ऑनेस ट्रेडिंग एप यह एप एंड्रोइड और आयोस दोनों पर अविलेबल है इस एप की थू करना कुछ नहीं है बस आपको इसमें प्रेडिक्ट करना है कि टाइम के हिसाब से यह ग्राफ उपर जाएगा या नीचे अगर आपका प्रेडिक्शन सही रहता है तो आपको प्रॉफिट होता है दोस्तों आप इसे साड़े 300 रूपे से भी शूरू कर सकते हैं तो गाईस स हो रहा है तो देखा गाईस मैंने 7,000 इंवेस्ट करके इतने पैसे कमा लिए लेकिन इसमें जरूरी नहीं कि हमेशा प्रॉफिट ही हो कई बार आपको लॉस भी हो सकता है दोस्तों कमाये हुए पैसों को आप बढ़ी आसानी से बैंक अकाउंट या फिर अपने पेटियम व इसके अलावा नीचे दिये गए डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके अगर आप बिनोमो का डाउनलोड करते हैं तो आपको मिलेंगे 60,000 रुपए सीखने के लिए वो भी आपको डेमो अकाउंट में तो जल्दी से डाउनलोड किजे डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक से बिनोमो एप को और कमा ये रुज़ाना 1000 रुपए लेकिन एक बार इन्वेस्ट करने से पहले खुज से भी सभी चीजों को जरूर चेक कर ले वीनस फ्लाइ ट्रैप अब दोस्तों जिस प्लांट के हम बात कने जा रहे हैं उसके पत्ते किसी खुली किताब की तरह हैं जिन में से काफी प्यारी स्मेल यानि कि सुगन दाती है और उसी स्मेल को सूंग कर कई सारे इंसेक्ट इस प्लांट की तरफ एट्रेक्ट होते हैं इसे मौजूद पोर्स स्टिमुलेट होकर खुल जाते हैं दोस्तों ऐसा होने पर पानी एक हिससे से दूसरे हिससे में मूव कने लगता है अब वाटर प्रेशर में हो रहे हैं बदलाव के कारण इस पेड़ के पत्तों का जो बुक की तरह स्ट्रक्चर होता है वो पूरी त जाब की तरह बंद करके डाइजस करना शुरू कर देगा पर सबसे अनोखी चीज तो ये है कि ये प्लांट इस पूरे काम को इलेक्टिकल चार्ज की मदद से करते हैं जो काफी अनोखा प्रोसेस है डेफोडिल अब ये प्लांट दिखने में वो उतना ही खतरनाक होता है क्योंकि इस प्लांट के फूलों के साथ-साथ इसके तने, पत्तों और जड़ों तक में जहर पाया जाता है और इस पौधे का जहर आपको बिमार कर सकता है लेकिन अगर किसी ने इसका अधिक मातरा में सेवन कर लिया तो उसकी जान भी जा सकती है दोस्तों इस प्लांट के जमीन के उपर वाले हिस्से में लेकरों नाम का जहर पाया जाता है ये जहर इनसान के साथ-साथ जानवरों के लिए भी काफी खतरनाक है दोस्तो इस पौधे के इतना ज़्यादा खतनाक होने के बावजूद भी लोग फिर भी इसकी तरफ आकरशित होने से खुद को रोक नहीं पाते तो दोस्तो अब बात करते हैं वाइट स्नेकरूट नाम के इस पौधे की अब जाहिर सी बात है कि जिस किसी के नाम में सांप आये तो उसके खत्रे का अंदाजा पहले से ही लगाया जा सकता है और ठीक ऐसा ही कुछ आपको इस पौधे के साथ भी देखने को मिलेगा क्योंकि ये साफ सुतरा सा दिखने वाला पौधा काफी जहरीला होता है अधिकतर सेंटरल और नॉर्थ अमेरिका में पाय जाने वाले स्पौधे के अंदर ट्रिमर्टल नाम का जहर होता है जिसे अगर किसी ने खा लिया तो उसकी मौत होना निश्चित है क्योंकि इसमें मौजूद जहर काफी हाई इंटेंसिटी का होता है और इसके खत्रे का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि अगर कोई केटल यानि की कोई मवेशी इस पौधे को खाता है तो इस जानवर के मांस और दूद दोनों जहरीले हो जाते हैं ऐसे में अगर किसी इंसान ने उस मवेशी का दूद या मांस दोनों में से किसी एक का भी सेवन किया तो वो इंसानों के लिए बहुत खातक साबित हो सकता है यहां तक कि उसकी मौध भी जा सकती है क्योंकि जादातर लोगों के शरीर में ये जहर दूद के जरी ही जाता है अब दोस्तो हम जिस पौधे के बारे में आपको बताने जा रहे हैं ये यूरोप, नॉर्ट आफ्रिका और वेस्ट एशिया में पाये जाने वाला सबसे जहरीला पौधा है यू तो इस पौधे का हर एक हिस्सा बहुत ही जहरीला होता है लेकिन खासतोर पर इसकी जड़े काफी जहरीली होती है इस पौधे के अंदर एक्ट्रोपाइन नाम का जहर होता है जिसका हलका सा डोस भी किसी इंसान या जानवर के लिए जानलेवा साबित हो सकता है और अगर हम इस प्लांट से निकलने वाले फल की बात करें तो वो दिखने में काफी सुन्दर और अट्रेक्टिव लगते हैं और बताये तो ये भी जाता है कि इस फल का स्वाद भी जबर जस्त होता है लेकिन इतना कुछ होने के बावजूद आप इसे चकने की कोशिश मत करिएगा क्योंकि इसके अंदर भी जहरीले केमिकल्स होते हैं जो एडल्ट लोगों पर तो कम असर करते हैं लेकिन इस केमिकल्स का असर बच्चों पर ज़्यादा तेजी से होता है और शायद आपको ये बाद जानकर हैरानी होगी कि बेला डोनर नाम के ये प्लांट टमाटर, पैंगन और मिर्ची के परिवार से आते हैं लेकिन इनका इस्तेमाल इतिहास में काफी लंबे समय से जहर के रूप में होता आ रहा है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही उमेद है आपको इन खतानाग प्लांट के बारे में जानकर काफी हैरानी होगी आपको इन में से सबसे इंटरस्टिंग प्लांट कौन सा लगा कमेंट करके ज़रू बताइए और अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया जाननी या सीखने को मिला तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में से ज़रू शेयर करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सबस्क्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को आउन कर लिजे ताकि हमारे आने वाले वीडियो आप मिस न करें मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार